देखिए, जिस काम में काम करने की हद पार ना हो वो काम किसी काम का नहीं होता। तो पढ़ाई अगर कर रहे हैं तो ये भी एक काम ही है और इस काम को मन लगा के कीजिए। देखिए, आज है 13 मार्च और आज की वीडियो में टोटल 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पे हम चर्चा करेंगे, जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Teligram Cannell पे, दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो के PDF मिल जाएगी। और एक जो लोग नए हैं वो चैनल को Subscribe जरूर कर लेंगे, साथ में बेल आइकन प्रेस कर देंगे और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए, पहला प्रश्न आज का है कि कोलगेट पामोलिव इंडिया लिमिटेड की नई सीईओ और एमडी कौन बनी? तो देखिए, जो कंपनी है कोलगेट पामोलिव इंडिया लिमिटेड, इसकी नई चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर बन गई हैं प्रभा नरसिम्हन। देखिए, आपको बता दूं जो प्रभा नरसिम्हन है ये इस पद पर यानी कि कोलगेट पामोलिव इंडिया लिमिटेड के सीईओ और एमडी के पद पर राम राघवन का स्थान लेंगी, जिनको कोलगेट पामोलिव कंपनी में ही जो है प्रेसिडेंट एंटरप्राइज ओरल केयर के रूप में जो है प्रमोशन दे दिया गया है। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने role of labour in India's development नामक पुस्तक लॉन्च की? तो देखिए, इस role of labour in India's development नामक पुस्तक को भूपेंद्र यादव ने लॉन्च किया है। भूपेंद्र यादव कौन है? देखिए, भूपेंद्र यादव जो है वर्तमान में केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री हैं और साथ में ये minister of environment forest and climate change भी है। और ये जो पुस्तक जो लॉन्च की गई है भूपेंद्र यादव के द्वारा, जिसका नाम है role of labour in India development, तो देखिए इस पुस्तक को वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान ने प्रकाशित किया है और ये पुस्तक आज़ादी का अमृत महोत्सव के आइकॉनिक वीक समारोह का एक हिस्सा है, इसको जरूर याद रखिएगा। और तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना को शुरू किया है? तो देखिए, इस मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना को त्रिपुरा की राज्य सरकार ने शुरू किया है। और ये जो आपकी योजना है तो इस विशेष योजना के कार्यान्वयन के लिए कुल पचासी करोड़ रुपए का आवंटन भी किया गया है। और देखिए, ये जो धनराशि होगी पचासी करोड़ रुपए, तो इस धनराशि से त्रिपुरा के कुल सात हजार चाय बागान श्रमिकों को जो है लाभ पहुंचाया जाएगा। और ये विशेष योजना जो आपकी है मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प, तो इस विशेष योजना को जो है राज्य सरकार और केंद्र सरकार के द्वारा चाय बागान श्रमिकों को उनके लिए हकदार सुविधाओं को एकीकृत करके आवास, राशन और वित्तीय सहायता सुनिश्चित करने के लिए जो है इसको लॉन्च किया गया है। तो याद रखिएगा, जो आपकी मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना है ये त्रिपुरा की योजना है। यहाँ पे चा मतलब चाय हो गया, बहुत सारे लोग जो है बहुत सारे राज्यों में चाय को जो है चा बोला जाता है, ठीक है।
और देखिए त्रिपुरा राज्य की बात करें तो इसकी राजधानी क्या है? अगरतला है। और त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं विप्लव कुमार देव, ठीक है। और त्रिपुरा के राज्यपाल का नाम है सत्यदेव नारायण आर्य। अगला प्रश्न है कि वी डैम डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 में भारत किस स्थान पर है? तो देखिए जो आपका वी डैम डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 है, इसमें भारत को तिरानवेवां स्थान पर रखा गया है। और देखिए जो आपका ये वी डैम डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 है तो इसमें भारत तो तिरानवेवें स्थान पर है, लेकिन इसमें स्वीडन पहले स्थान पर है, डेनमार्क दूसरे, नॉर्वे तीसरे, चौथे स्थान पर आपका कोस्टा रिका है और पाँचवें स्थान पर आपका न्यूजीलैंड है। और देखिए जो आपका ये वी डैम डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 है, इसका जो नवीनतम संस्करण है ये भी हाल ही में स्वीडन के गोथेनबर्ग विश्वविद्यालय में वी डैम संस्थान के द्वारा जारी किया गया था। और ये जो रिपोर्ट है इस अध्ययन का शीर्षक था डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 ऑटोक्रेटाइजेशन चेंजिंग नेचर, तो इसको जरूर याद रखिएगा। लेकिन यहाँ पे जो भारत की रैंक है इसको याद रखना है कि वी डैम डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 में भारत तिरानवेवें स्थान पर है, स्वीडन पहले, डेनमार्क दूसरे, नॉर्वे तीसरे, चौथे पे कोस्टारिका और पाँचवें स्थान पर न्यूजीलैंड है। अगला प्रश्न है कि भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने? तो देखिए भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बने हैं देबाशीष पांडा और इन्होंने इस पद पर सुभाष चंद्र खुंटिया का स्थान लिया है। और देखिए जो आपका ये बीमा, भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण है, जिसको आप शॉर्ट में I R D A I कहते हैं, जिसका पूरा नाम अंग्रेजी में है insurance regulatory and development authority, ठीक है। तो इसकी स्थापना 1999 में की गई थी, इसका मुख्यालय आपका हैदराबाद में है। और जो आपका I R D A I है, इसके नए चेयरपर्सन कौन बन गए हैं? इसके नए चेयरपर्सन बन गए देबाशीष पांडा, जिन्होंने सुभाष चंद्र खुंटिया का स्थान लिया है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किस स्थान पर ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया? तो देखिए जो आपके केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं, इन्होंने अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के ग्वालियर में पहले ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया है। और ये ड्रोन स्कूल जो है ये मध्य प्रदेश के विभिन्न शहरों में खोले जाने वाले हैं और टोटल पाँच ऐसे जो है ड्रोन स्कूल खोले जाएँगे, जिनमें से पहला आपका ग्वालियर में खोला गया है, उसके बाद फिर भोपाल, इंदौर, जबलपुर और सतना में भी जो है ड्रोन स्कूल खोले जाएँगे। तो देखिए ड्रोन का जो प्रोडक्शन है इसका मतलब इसको बढ़ावा देने के लिए जो है ऐसा किया जा रहा है कि ड्रोन स्कूल बनाए जा रहे हैं ताकि बच्चों को वहाँ पे ट्रेनिंग दी जा सके कि कैसे ड्रोन बनता है, इसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है कैसे होती है। तो अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में वहाँ का पहला ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया गया ग्वालियर में, याद रखिएगा किसके द्वारा? केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के द्वारा। और साथ में मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, ये भी जो है उपस्थित थे इस उद्घाटन समारोह में, क्योंकि भाई उन्हीं का राज्य है, वो मुख्यमंत्री हैं वहाँ के, तो वो उपस्थित होंगे ही। और देखिए मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है, ठीक है। और मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं मंगू भाई सी पटेल और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है शिवराज सिंह चौहान।
अगला प्रश्न हमारा है कि हाल ही में एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा जारी वर्ष 2021 के एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वेक्षण में भारत के कितने हवाई अड्डों को आकार और क्षेत्र के अनुसार सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे की जगह मिली है? तो देखिए इनकी संख्या टोटल छः है और ये छः हवाई अड्डे कौन कौन से हैं, इनको किन श्रेणियों में जो है रैंक मिला है, ये मैं आपको बताऊंगा। देखिए जो एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल है इसके द्वारा जारी वर्ष 2021 का जो एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वेक्षण है, ठीक है, तो इसमें भारत के टोटल छः हवाई अड्डों को जो है आकार और क्षेत्र के अनुसार सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे में जगह मिली है। तो इनमें जो आपका पहला हवाई अड्डा है आपका है छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुंबई, और ये लगातार जो है पाँचवें वर्ष जो है इस रैंकिंग में जो है जगह पाया है। और छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को जो है प्रतिवर्ष 40 मिलियन से अधिक यात्रियों के वहाँ पे आवागमन को लेकर जो है ये रैंकिंग जो है मतलब इसको शामिल किया गया इसीलिए, क्योंकि कैटेगरी बनाई गई है। देखिए कैटेगरी कौन कौन सी है कि किस एयरपोर्ट पर प्रति प्रतिवर्ष 40 मिलियन लोग जो है आते जाते रहते हैं, मतलब यात्रा करते हैं। और दूसरा कैटेगरी बनाया गया है कौन सा श्रेणी, प्रतिवर्ष 15 से 25 मिलियन वाले यात्रियों की श्रेणी वाला जो है एयरपोर्ट बनाया गया है। और इसमें जो आपका अगला श्रेणी है प्रतिवर्ष 5 से 15 मिलियन यात्रियों वाला जो आपका एयरपोर्ट है। और इसमें अगली श्रेणी है प्रतिवर्ष 2 से 5 मिलियन यात्रियों वाला श्रेणी। तो अलग अलग श्रेणी वाले एयरपोर्ट है। देखिए बहुत सारे रेलवे स्टेशन हैं जहाँ पे भीड़ बहुत अधिक लगती है, जैसे कि मुंबई सेंट्रल हो गया आपका, ठीक है, वहाँ पे बहुत सारे यात्री हर साल यात्रा करते हैं। और मान लीजिए अगर कोई छोटा मोटा स्टेशन ले लें किसी छोटे शहर का, तो वहाँ पे तो बहुत कम लोग ही जाते हैं। तो इसीलिए जो है मतलब वहाँ पे जो ट्रैफिक है लोगों का, उसके आधार पर कैटेगरी दी गई है। तो प्रतिवर्ष 40 मिलियन से अधिक यात्रियों के श्रेणी में जो आपका छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुंबई है, तो इसको जगह मिली है। और दूसरे नंबर पर आपका है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नई दिल्ली, ठीक है, ये भी लगातार चौथे वर्ष जो है इस रैंकिंग में अपना स्थान बना पाया है। और देखिए श्रेणी जो आपकी दूसरी वाली आती है प्रतिवर्ष 5 से 25 मिलियन यात्रियों वाले एयरपोर्ट की श्रेणी में स्थान मिला है राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हैदराबाद को। और प्रतिवर्ष 5 से 15 मिलियन यात्रियों की श्रेणी में जो है कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा को और सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अहमदाबाद को स्थान मिला है। और देखिए प्रतिवर्ष 2 से 5 मिलियन यात्रियों की श्रेणी में चंडीगढ़ एयरपोर्ट चंडीगढ़ को जो है जगह मिला है। तो इन छह एयरपोर्टों का नाम याद रखिएगा। और नेक्स्ट हमारा है कि हाल ही में किस देश के सेना के प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल रिचर्ड बूर 8 मार्च से 10 मार्च 2022 तक के लिए भारत की यात्रा पर आए थे?
तो देखिए ये देश आपका ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया के जो सेना के प्रमुख हैं, जिनका नाम है लेफ्टिनेंट जनरल रिचर्ड बूर, ठीक है। तो रिचर्ड बूर जो है ये 8 मार्च से 10 मार्च 2022 तक जो है भारत की यात्रा पर आए थे। और देखिए किसी भी सेना का अगर कोई प्रमुख आ रहा है, राष्ट्रपति आ रहा है, वहाँ का कोई विशेष मंत्री आ रहा है या फिर कोई विशेष व्यक्ति आ रहा है जो कि बहुत ही पॉपुलर है, तो उसकी यात्रा के बारे में खास बात आपको ध्यान देनी चाहिए कि उसने कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ की भारत में, क्योंकि ये सारी चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती हैं। अगर आप पिछले 10 सालों का पेपर उठा के देखेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो देखिए जो आपके रिचर्ड बूर हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया के सेना के प्रमुख हैं, ठीक है, तो इनकी यात्रा के दौरान ये जो है फिर नई दिल्ली में भारतीय सेना के think tank centre for land warfare studies का जो है इन्होंने दौरा किया था। मतलब अपनी यात्रा के दौरान ये centre for land warfare studies Delhi में गए थे। और जो आपके लेफ्टिनेंट जनरल रिचर्ड बूर हैं, इन्होंने भारत के थल सेना के उप प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे से मुलाकात की, अध्यक्ष बोर्ड ऑफ गवर्नर्स क्लास और निदेशक class lieutenant general doctor Ranbir Singh सेवानिवृत्त से भी मुलाकात की। और इनकी यात्रा के दौरान अकादमिक सहयोग और जुड़ाव बनाने के लिए ऑस्ट्रेलियाई सेना अनुसंधान केंद्र और जो भारत का centre for land warfare studies है जो कि दिल्ली में है, तो इसके बीच में एक समझौते ज्ञापन पर ही हस्ताक्षर किया गया था। तो इसको जरूर याद रखिएगा। और अगला प्रश्न हमारा है कि हाल ही में खबरों में रहा जेनो ट्रांसप्लांटेशन किस देश के, किस क्षेत्र से संबंधित है? तो देखिए जो आपका जेनो ट्रांसप्लांटेशन है ये अंग प्रत्यारोपण से संबंधित है। देखिए जो आपका जेनो ट्रांसप्लांटेशन है इसको मानव में अन्य जीव के अंग प्रत्यारोपण के रूप में परिभाषित किया जाता है। देखिए हाल ही में लैंडमार्क सर्जरी के दो महीने के बाद जहां एक मरीज जिसके असफल हृदय को आनुवंशिक रूप से परिवर्तित सुअर के दिल में मतलब सॉरी दिल से बदल दिया गया था, उसकी अभी हाल ही में मृत्यु हो गई। देखिए इसके पहले मैंने आपको बताया था current affairs में पिछले महीने में लगभग, ठीक है, एक व्यक्ति था उसके शरीर में जो है सुअर का दिल लगाया गया था, ठीक है, तो सुअर का दिल लगा गया उस समय लगाया गया उस समय जो है वो मनुष्य कुछ महीनों तक चला, जिंदा रहा, लेकिन अभी उसकी मृत्यु हो गई है। तो इसीलिए जो है ये सब जेनो ट्रांसप्लांटेशन जो है ये जो है चर्चा में है। देखिए जेनो ट्रांसप्लांटेशन को मैं अंग्रेजी में डिफाइन कर रहा हूँ कैसे कि देखिए अगर दो स्पीसीज के बीच में, यानी कि अगर एक जानवर है एक मनुष्य है, तो उसमें जो है अगर उनके बीच में ऑर्गन डोनेशन होता है, वैसे मनुष्य का दिल तो निकाल के हम जानवरों में लगाएंगे नहीं, किसी भी जेनेटिकली मॉडिफाइड अगर जो है जानवर का दिल या फिर कोई भी ऑर्गन निकाल कर अगर किसी मनुष्य के अंदर हम ट्रांसप्लांट करते हैं तो उसको हम कहते हैं जेनो ट्रांसप्लांटेशन। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो कमेंट बॉक्स में यस कमेंट कर दीजिए। तो यार रखिएगा जेनो ट्रांसप्लांटेशन जो है क्या होता है, ये मानव में अन्य जीव के अंग का प्रत्यारोपण होता है, ठीक है। और अभी हाल ही में एक व्यक्ति जिसमें जिसके अंदर जेनो ट्रांसप्लांटेशन किया गया था, सुअर का दिल निकाल कर जो है उसके अंदर ट्रांसप्लांट किया गया था, उसकी मृत्यु हो गई है एक आध दो महीने के बाद में। अगला प्रश्न है कि वैश्विक व्यापार में रूस के किस उत्पाद का योगदान सबसे अधिक रहा?
तो देखिए वैश्विक व्यापार में रूस का एक उत्पाद है क्रूड पेट्रोलियम, ठीक है, यानी कि कच्चा तेल। कौन सा कच्चा तेल? जिससे पेट्रोलियम वगैरह बन, पदार्थ बनते हैं, जैसे पेट्रोल, डीजल, केरोसिन या फिर जो है जो भी चीज़ें हैं, मतलब पेट्रोलियम पदार्थ जो है वो सारे जो है इसी से एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं। इसका मतलब इसको प्योरीफाई करके इसमें बहुत सारे जो है मतलब प्रोसेसिंग करके इसकी जो है निकाली जाती हैं। तो देखिए हम बात कर रहे हैं किसकी, क्रूड ऑयल की, यानी कि क्रूड पेट्रोलियम की। देखिए वैश्विक व्यापार में रूस का सबसे बड़ा योगदान जो है क्रूड पेट्रोलियम का है और ये योगदान है 123 बिलियन अमेरिकी डॉलर का। और इसके बाद रिफाइंड पेट्रोलियम और गैस का स्थान है, यानी कि ये कच्चा तेल सबसे अधिक जो है कच्चे तेल का व्यापार करता है और उसके बाद फिर ये पेट्रोलियम का भी व्यापार करता है। और जो गैस, गैस मतलब क्या हो गया आपकी जो ये नेचुरल गैसेज हो गई सीएनजी, ठीक है। सीएनजी मतलब हो गया कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। कितने लोगों को पता है सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? देखिए सीएनजी का फुल फॉर्म नहीं पता है तो याद रख लीजिए, क्योंकि ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। देखिए सीएनजी का मतलब है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस और हिंदी में संपीड़ित प्राकृतिक गैस कहते हैं सीएनजी को। तो ये तो हो गया सीएनजी के बारे में जानकारी। हम बात करते हैं रूस की। देखिए अभी हाल ही में यूक्रेन के आक्रमण पर प्रतिबंध की चपेट में, यानी कि रूस ने जब यूक्रेन पर जो है आक्रमण किया था तो बहुत सारे देशों ने रूस पर प्रतिबंध लगा दिया था। उसके बाद रूस ने 200 से अधिक उत्पादों के निर्यात पर जो प्रतिबंध लगाने की घोषणा कर दी थी। और अभी भी जो है देखिए यूरोपीय संघ के जो बहुत सारे देश हैं, ठीक है, तो इनके लिए प्रमुख ऊर्जा आपूर्तिकर्ता बना हुआ है कौन? रूस, ठीक है। यानी कि बहुत सारे ऐसे देश हैं यूरोप के जो रूस का ही क्रूड ऑयल खरीदते हैं या फिर रूस से पेट्रोल डीजल जो भी है ये खरीदते हैं। तो रूस को लोग जो है दरकिनार नहीं कर सकते हैं, क्योंकि रूस जो है एक बहुत बड़ी महाशक्ति है। तो देखते हैं आगे क्या होता है इस युद्ध के बाद। अभी तो देखिए ये क्रूड पेट्रोलियम की बात यहाँ पे आ गई। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे प्रतिबंध, बहुत सारे लगा देशों के द्वारा लगाए जा रहे हैं किस पे? रूस पे। लेकिन रूस का कुछ उखड़ने वाला नहीं है, क्योंकि रूस पहले से मजबूत देश है। तो ये थे आपके आज के सभी धमाकेदार प्रश्न। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। देखिए आज हमने का पहला प्रश्न है कि हाल ही में यूं सुक योल किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए, बताइए। देखिए ये प्रश्न मैं आपको बता दूं 500% गारंटी वाला है, ठीक है। ये पेपर में छपा मिलेगा आपको, नहीं पता है तो कल का वीडियो देखकर रिवाइज कर डालिएगा। अगला कि हाल ही में किस व्यक्ति को भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि security and exchange board of India का पूर्णकालिक सदस्य नियुक्त किया गया, बताइए। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस स्थान पर राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का तीसरा संस्करण आयोजित किया गया, बताइए। और नेक्स्ट है कि Skoch state of governance ranking 2021 में किस राज्य को पहला स्थान मिला है, बताइए।
और पांचवा कि हाल ही में किस राज्य में महिलाओं के लिए सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की गई है? बताइए। और अब हम बात करेंगे कल पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों में। का पहला प्रश्न था कि विश्व किडनी दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए ये मार्च महीने के दूसरे गुरुवार को हर साल मनाया जाता है। और अगला था, हाल ही में किसे भारतीय वायुसेना अकादमी का कमांडेंट बनाया गया? तो देखिए ये व्यक्ति है एयर मार्शल बी चंद्रशेखर। और तीसरा था कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 10 मार्च को मनाया जाता है। चौथा था कि हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा दलित बंधु योजना शुरू की गई? तो ये शुरू की गई है तेलंगाना के द्वारा। और पांचवा था कि भारत में शयन मुद्रा में भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी मूर्ति किस राज्य में बनी है? तो ये बिहार में बनी है। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और इसको कम से कम तीन लोगों को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास, ताकि ये और लोगों के पास पहुंचता रहे, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत।